जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, रक्षाबंधन का त्यौहार हर साल सावन माह की पूर्णिमा तिथि को मनाया जाता है। शास्त्रों में ऐसा वर्णन है कि रक्षाबंधन का त्यौहार भद्रा काल में नहीं मनाना चाहिए। भद्रा काल में रक्षा सूत्र यानी राखी बांधना बेहद ही अशुभ माना जाता है। शास्त्रों में कहा गया है कि भद्रा का त्याग करके ही रक्षाबंधन का त्यौहार मनाना चाहिए और इस बार रक्षाबंधन वाले दिन भद्रा का साया भी पड़ रहा है। ऐसे में आपको रक्षाबंधन के दिन राखी बांधने का शुभ मुहूर्त जानना बेहद ही ज़रूरी है कि ऐसा कौन सा समय है जिस समय राखी बांधना सर्वश्रेष्ठ रहेगा, ताकि आपके जीवन में और आपके भाई के जीवन में कोई भी दुख या परेशानी ना आए। पूरी जानकारी के लिए लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखें। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, रक्षाबंधन का त्यौहार सावन माह की पूर्णिमा तिथि को मनाया जाता है। ये त्यौहार भाई बहन के अटूट प्यार का प्रतीक है। इस दिन बहन अपने भाई की कलाई में रक्षा सूत्र यानी राखी बांधती हैं और उसकी लंबी उम्र और उसके अच्छे स्वास्थ्य की कामना करती हैं और भाई भी सदा अपनी बहन की रक्षा करने का वचन देते हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि शास्त्रों में भद्रा काल में राखी का त्यौहार मनाना अशुभ बताया गया है, इसीलिए भूल कर भी भद्रा काल में आप अपने भाई को राखी ना बांधें। इसके पीछे एक पौराणिक कथा भी है। ऐसा कहा जाता है कि लंकापति रावण ने अपनी बहन से भद्रा काल में ही राखी बंधवाई थी और एक वर्ष के अंदर उसका सर्वनाश हो गया था। इसके अलावा भद्रा शनिदेव की बहन है और उन्हें ब्रह्मा जी ने श्राप दिया था कि जो भी भद्रा के समय शुभ या मांगलिक कार्य करेगा उसका परिणाम हमेशा ही अशुभ होगा। इसीलिए आप गलती से भी भद्रा के समय रक्षाबंधन का त्यौहार ना मनाएं। दोस्तों, रक्षाबंधन के दिन बहनें अपने भाई की कलाई पर राखी बांधती हैं और उनकी लंबी उम्र की कामना करती हैं। इसीलिए इस दिन भाई बहन दोनों को स्नान आदि करने के बाद हो सके तो नए वस्त्र धारण करने चाहिए और इसके बाद मिलकर भगवान की पूजा करनी चाहिए। पूजा से पहले आप पूजा की थाली अवश्य लगा लें। उसमें रोली, चंदन, अक्षत, राखी, दीपक और मिठाई आदि रखें। एक घी का दीपक भी रख लें जिससे आप भाई की आरती करेंगी। अब आप इस पूजा की थाली को सबसे पहले भगवान को समर्पित करें। इसके बाद अपने भाई को पूर्व या उत्तर की दिशा की ओर मुख कर कर बैठाएं।
और बहन का मुख पश्चिम दिशा की ओर होना चाहिए। इसके बाद आप सबसे पहले भाई को तिलक करें, उन्हें रोली, चंदन, अक्षत आदि लगाएं, उनके ऊपर थोड़े से फूल छिड़कें। इसके बाद आरती करें। अब आप भाई के दाहिने हाथ की कलाई में राखी बांधें। इसके बाद उनका मुंह मीठा कराएं। साथ ही भाई के लिए मंगल कामना भी करें। और राखी बांधने के बाद भाई भी अपनी बहन को रक्षा का वचन दें और साथ ही उन्हें कुछ न कुछ उपहार भी अवश्य दें। तो चलिए अब जानते हैं कि साल 2024 में रक्षाबंधन का त्यौहार कब मनाया जाएगा और पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा। दोस्तों, इस साल सावन माह की पूर्णिमा तिथि का प्रारंभ 19 अगस्त 2024 की प्रातःकाल तीन बजकर चार मिनट पर हो रहा है और पूर्णिमा तिथि की समाप्ति 19 अगस्त 2024 की रात को ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर हो जाएगी। इस हिसाब से इस साल रक्षाबंधन का त्यौहार 19 अगस्त 2024 दिन सोमवार को पड़ रहा है। और बात करें राखी बांधने के शुभ मुहूर्त की, तो इस दिन राखी बांधने का शुभ मुहूर्त डेढ़ बजे से लेकर रात नौ बजकर आठ मिनट तक रहेगा। इस मुहूर्त की कुल अवधि सात घंटा अड़तीस मिनट की है। और इस दिन दोपहर का मुहूर्त दोपहर एक बजकर तैंतालीस मिनट से लेकर शाम चार बजकर बीस मिनट तक रहेगा। इसकी कुल अवधि दो घंटा सैंतीस मिनट की है। और प्रदोष काल का मुहूर्त शाम छः बजकर छप्पन मिनट से लेकर रात नौ बजकर आठ मिनट तक रहेगा। इसकी कुल अवधि दो घंटा ग्यारह मिनट की है। और बात करें भद्रा काल के समय की, तो दोस्तों रक्षाबंधन वाले दिन भद्रा काल सुबह पाँच बजकर बावन मिनट से लेकर दोपहर डेढ़ बजे तक रहेगा। इसलिए आप राखी डेढ़ बजे के बाद ही बांधें, इस बात का विशेष ध्यान रखें। और भद्रा पूंछ का समय सुबह नौ बजकर इक्यावन मिनट से लेकर दस बजकर तिरपन मिनट तक रहेगा। और भद्रा मुख का समय सुबह दस बजकर तिरपन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर सैंतीस मिनट तक रहेगा।
और इस दिन राहु काल का समय सुबह सात बजकर इकतीस मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर आठ मिनट तक रहेगा। तो दोस्तों, आप राखी बांधने के लिए भद्रा काल का समय और राहु काल का समय अवॉइड करें, इस बात का ध्यान रखें।
तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें। और अगर आपका कोई सवाल है तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें। और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।